नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को UP NHM CHO का जो एग्जाम पैटर्न है वह 2022 में किस प्रकार से होने वाला है, किस पोर्शन में कितने नंबर का आपका क्वेश्चन आएगा, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से पूरा डिस्कस करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि यदि आप थोड़ा भी यहाँ पर मिस्टेक करते हैं तो जो आपका कोई भी सेक्शन यदि अधूरा रह जाता है तो उसके जो आप नंबर है वो अटेम्प्ट नहीं कर सकते। इसलिए तो पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को जो पूरा सिलेबस है इसमें मैं कवर करने वाला हूँ और आपको पूरा सिलेबस मैं अपने चैनल के माध्यम से करवाऊंगा, इसलिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर टॉपिक वाइज और थ्योरी के साथ साथ यहाँ से जो आपको एम सी क्यूज क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएंगे। इसलिए वीडियो को देखिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो हमारा पहला पैटर्न आप सभी लोगों के सामने जो सब्जेक्ट है यहाँ से जो कि 100 नंबर का पूछा जाएगा, इसमें से जो पहला पोर्शन आप सभी लोगों का दोस्तों यहाँ पर रहने वाला है वह फिजियोलॉजी का रहने वाला है, जो कि यहाँ से इस माध्यम से आपके जो 5 नंबर के नंबर यहाँ पर पूछे जाएंगे, यहाँ से 5 नंबर आपके कंफर्म होंगे, जो कि यहाँ से 5 क्वेश्चन आपके इस पोर्शन से पूछे जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो दूसरा आपका सब्जेक्ट हो जाता है वह एंटोमी हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों आपका 5 नंबर कंफर्म है, यहाँ से आपके 5 क्वेश्चन कंफर्म यहाँ से आने वाले हैं, तो इसको भी आप सभी लोगों को देख लेना है। ये सारे जो चैप्टर है मैं आपको करवाऊंगा, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए। उसके बाद जो तीसरा आप सभी लोग का यहाँ से जो चैप्टर आ जाता है वह demography and common health statistics यहाँ से आ जाएगा। यहाँ से जो तीसरा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपके 5 नंबर बनने वाले हैं, जो कि 5 क्वेश्चन इस यहाँ से भी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जो आपका चौथा हो जाता है यहाँ पर community health epidemiology and disease prevention, यहाँ से आपका जो यहाँ से चौथा चैप्टर हो जाता है, इसमें से आपके भी 5 क्वेश्चन यहाँ से बनने वाले हैं, जो कि ये सारे चैप्टरों को मैं अपने वीडियो के माध्यम से करवाऊंगा, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए। तो दोस्तों यहाँ से जो हमारा 10 नंबर का पोर्शन आता है जो कि हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका maternal health and pregnancy and child birth का जो यहाँ से चैप्टर और सिलेबस हो जाता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ से आपके 10 क्वेश्चन 10 नंबर के बनने वाले हैं, तो ये भी मोस्ट फैक्टर आपका एग्जाम में हो जाएगा, क्योंकि आप सभी लोगों को पता होगा दोस्तों यहाँ से माइनस मार्किंग, कोई भी निगेटिव मार्किंग इस पेपर में नहीं है, इसलिए आप सभी लोगों को अच्छी तरीके से पढ़कर जाना है और अपने एग्जाम को क्रैक करना है। दोस्तों यहाँ से जो हमारा छठा नंबर का जो यहाँ से पॉइंट हो जाता है, जो कि हमारा यहाँ से चैप्टर चाइल्ड हेल्थ एंड जो न्यूट्रिशन है, चाइल्ड छोटे बच्चों के लिए जो यहाँ से हेल्थ के बारे में और उनके जो न्यूट्रिशन के बारे में यहाँ से बताया जाता है, तो यहाँ से भी आपके 5 नंबर के क्वेश्चन बनने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो आपकी इम्यूनिटाइजेशन, जो कि हमारी इम्यूनिटी के बारे में यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, ये भी आपके 5 नंबर के बनने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को दिख रहा होगा जो कि एडोलसेंट हेल्थ यहाँ से जो ये भी पाँच नंबर का आप सभी लोगों का बनने वाला है, पाँच क्वेश्चन है इस चैप्टर से भी आपके एग्जाम में आने वाले हैं। उसके बाद यहाँ से जो आपकी फैमिली प्लानिंग हो जाएगी दोस्तों, जो कि आपके एडल्ट के लिए होती है, यहाँ से फैमिली प्लानिंग आपकी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपके पाँच नंबर यहाँ से क्वेश्चन में बनने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों आपके यहाँ से जो भी कॉमन कम्युनिकेबल डिजीज होती है इसके बारे में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दस नंबर का पोर्शन ये भी है, यहाँ से दस नंबर आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, जो कि आपकी डिजीज होती हैं, दवाइयाँ होती हैं। ये भी आपको पता होगा कि सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर के एग्जाम में बहुत सारे इससे क्वेश्चन पूछे गए थे, तो इसके माध्यम से मैं आपको इसको जरूर करवाऊंगा, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए। उसके बाद ग्यारहवें नंबर पर जो आपका यहाँ से चैप्टर हो जाएगा वह नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हो जाएगा, ये भी दोस्तों दस नंबर का आपका पूछा जाएगा। उसके बाद नेशनल हेल्थ प्रोग्राम से रिलेटेड आपके दस क्वेश्चन यहाँ से दोस्तों पूछे जाने वाले हैं। और यहाँ से जो जनरल नॉलेज जीके से आपका क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ से पाँच क्वेश्चन दोस्तों आपके जनरल नॉलेज से पूछे जाएगा, जो कि जनरल नॉलेज आप सभी लोगों को जो आपकी केंद्र की योजनाएं हैं दोस्तों, योजनाएं से रिलेटेड उसके जो ईयर हैं ये आपको इंपॉर्टेंट रखने हैं, ये भी आपके एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। उसके बाद यहाँ से जो आपके स्किल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ये भी यहाँ से दस नंबर के आपके पूछे जाने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों अगला जो आपका लाइट राइट यहाँ से हो जाएगा एनालिटिकल एंड कम्युनिकेशन स्किल जो आपकी होती है दोस्तों, ये भी आपकी पाँच नंबर की पूछी जाएगी। तो टोटल यहाँ से आपके दिख रहा होगा कि टोटल सौ मार्क का आपका पेपर होने वाला है, सौ नंबर के यहाँ से आप सभी लोग के एग्जाम होने वाला है। यहाँ से सौ नंबर को करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ से एक सौ बीस मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों ने देख लिया कि किस प्रकार इस बार जो आपका सी एच ओ का पैटर्न है, सारी चीज़ों को आपको अच्छे तरीके से बताएंगे, पढ़ाएंगे और समझाएंगे, इसलिए चैनल के साथ बन जाइए। चैनल पर मैंने पहले भी दो वीडियोज यहाँ से जो मॉडल पेपर से रिलेटेड है इसको अपलोड कर दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए। और इसके बाद मैं अब जो आपका थ्योरी से रिलेटेड एमसीक्यूज क्वेश्चन आपको चैप्टर वाइज करवाने वाला हूं, उसके अगले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.